Hello nursing officers, welcome to my channel. आज आए हैं नया और एक टॉपिक लेके जो कि IV Fluid मतलब इंट्रावेनस fluid के बारे में। तो there are three types of intravenous fluid, isotonic, hypotonic and hypertonic solution. ठीक है, तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन में कौन कौन आते हैं? फाइव परसेंट Dextrose जो है, zero point nine percent N A C L जो है एंड रिंगर लैक्टेट जो है, ये आते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन में। ठीक है, तो हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में कौन कौन आते हैं? Zero point four percent N A C L जो है मतलब हाफ एन एस जो वो आते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में आते हैं five percent dextrose in half N S और हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में फिर आते हैं five percent dextrose in normal saline मतलब फुल एन एस जो है। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन और आते हैं टेन डी मतलब टेन परसेंट Dextrose जो है वो आते हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में एंड थ्री परसेंट एन एस आते हैं, एन ए सी एल जो है वो आते हैं हाइपरटोनिक सॉल्यूशन में। तो पहले देख लेते हैं सॉल्यूशन के क्या क्या फंक्शन है। Isotonic solution five D use करते हैं fluid loss and dehydration and hypernatremia patient को, मतलब जिसका सोडियम हाई है उनके लिए। तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन zero point nine percent N A C L कौन कौन से यूज़ होते हैं? शॉक पेशेंट के लिए, हाइपरनेट्रीमिया पेशेंट के लिए, ब्लड ट्रांसफ्यूजन जिसका ज़रूरत है उनके लिए आइसोटोनिक सॉल्यूशन देते हैं। रिससिटेशन पेशेंट को देते हैं, fluid चैलेंजेस मतलब जिसका fluid का कमी है उस उनके देते हैं। डीके मतलब डायबिटिक केटो एसिडोसिस जिस जो पेशेंट है उनके लिए zero point nine percent favourable solution है। नेक्स्ट देखते हैं RL के बारे में। RL मतलब रिंगर लैक्टेट डिहाइड्रेशन पेशेंट को देते हैं। बर्न पेशेंट के लिए RL must, lower GI fluid loss patient को देते हैं। एक्यूट ब्लड लॉस जिनको हो रहा है उनके एक्यूट ब्लड लॉस के लिए देते हैं। हाइपोवोलेमिया ड्यूटी थर्ड स्पेसिंग के लिए जो हाइपोवोलेमिक शॉक हो रहा है उनके लिए आइसोटोनिक सॉल्यूशन RL देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन किस किस के किस किस टाइम पे यूज़ करते हैं। ठीक है, तो 0.4 परसेंट जो हाफ एन एस जो है वो देते हैं वाटर रिप्लेसमेंट के लिए, डायबिटिक केटोएसिडोसिस पेशेंट के लिए देते हैं, gastric fluid loss for vomiting जो हो रहा है उनके लिए हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बेस्ट चॉइस है। Hypertonic solution five percent D D dextrose and half N S देते हैं लेटर इन डीके ट्रीटमेंट के लिए। Hypertonic solution five percent dextrose in normal saline देते हैं temporary treatment for shock patient के लिए and Addison crisis. Addison crisis मतलब एडिसन जो जो डिजीज़ है उनके लिए क्या क्या होता है कि ऑटो इम्यून इम्यून डिजीज़ जिसके लिए आपका low BP and low sugar हो जाता है उनके लिए हाइपरटोनिक सॉल्यूशन वो भी five percent dextrose in normal saline best choice है। एंड हाइपरटोनिक सॉल्यूशन टेन डी किस किस के टाइम में यूज़ होता है? वाटर रिप्लेसमेंट के लिए, condition where some nutrition and glucose is required उनके लिए हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बेस्ट चॉइस है। तो ये है three types of solution and solution का टाइप्स भी बता दिया गया एंड सॉल्यूशन फाइव डी होगा या एन एस होगा या RL होगा या टेन डी होगा या थ्री परसेंट एन एस होगा, सभी बता दिया गया है कौन कौन सा टाइप में कौन कौन एन एस आते हैं। तो इधर स्पेशल कंसिडरेशन भी है, तो क्या क्या होता है आइसोटोनिक सॉल्यूशन में, कौन कौन टाइम पे हम देंगे या नहीं देंगे वो है, तो वो बाद में बताएंगे। तो आज का टॉपिक यही तक है। Thank you.